हेलो दोस्तों, मैं संदीप मौर्य स्वागत करता हूं आप सभी का success2u यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम ट्रिपल सी के इम्पॉर्टेंट नोटिस के बारे में जानेंगे। हाँ फ्रेंड्स, 2019 चल रहा है, बहुत सारे फ्रेंड्स सोच रहे होंगे कि इस बार जो हमारा एग्ज़ाम होगा 2019 में ट्रिपल सी का, इसमें बहुत सारे अपडेशन आए होंगे, क्योंकि डेली जो हमारा नीलेट है अपडेट होते जा रहा है, तो बहुत सारे लोगों के मन में बहुत सारे क्वेरीज आ रही होंगी। और एक बात जो हमारी माइनस मार्किंग को लेकर है, जो ट्रिपल सी में इस बार मार्किंग है कि माइनस मार्किंग है कि नहीं, ये बात बहुत तेज़ से हमारे यूट्यूब पे वायरल हो रही है। बहुत लोग ये बातें कर रहे हैं कि इस बार माइनस मार्किंग है कि नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये सारी और बहुत सारी क्वेरीज हैं हमारे स्टूडेंट की, तो मैं आपको इस वीडियो में आज क्लियर कर दूंगा। और मैंने इसका जो टॉपिक है इसका इसीलिए मैंने रख दिया है कि important notice to all triple C student, क्योंकि इसमें बहुत सारी आपको क्वेरीज जो आपकी हैं वो सॉल्व हो जाएंगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। तो मैं स्टार्ट करता हूं और आपके सारे डाउट क्लियर कर देता हूं। तो फ्रेंड्स, मैंने जो इस टॉपिक का नाम रखा है important notice to all of student, तो इसके बारे में मैंने पॉइंट में कुछ बता रखा, मैंने छः पॉइंट इसमें बता रखे हैं। मैं एक एक करके मैं सारे आपको क्लियर कर दूंगा। तो ट्रिपल सी महत्वपूर्ण सूचना जो आपके काम आए। हाँ फ्रेंड्स, जो मैंने ये लिखा ये बहुत ही सही है कि जो महत्वपूर्ण सूचना है जो आपके काम आने वाली है। तो ये कोई ये तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आप लोगों को जानना। ये खास बात उन स्टूडेंट के लिए है जो पहली बार ट्रिपल सी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ही हेल्पफुल ये वीडियो है। तो आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो पहला जो हमारा पॉइंट है, मैं पांच पॉइंट में आपको सारी क्वेरीज क्लियर कर दूंगा। तो पहला जो पॉइंट है वो, वो है इस बार आने वाले ट्रिपल सी पेपर 2019 में माइनस मार्किंग है कि नहीं। ये क्वेश्चन सबके मन में आ रहा होगा। हाँ तो फ्रेंड्स, मैं क्लियर कर दे रहा हूँ कि माइनस मार्किंग है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, इस बार जो ट्रिपल सी 2019 में फरवरी में जो एग्ज़ाम है, इसमें माइनस मार्किंग कोई नहीं है। हाँ फ्रेंड्स, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इस बार 2019 में कोई माइनस मार्किंग नहीं है। ये जो ऐसा हुआ ना कि ऐसा होता है कि जैसे कि कोई न्यू अब नया ईयर आ गया, नया साल आ गया है, तो बहुत लोग सोच रहे होंगे कि ट्रिपल सी में माइनस मार्किंग हो रही, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट इसमें अप्लाई करते हैं और ट्रिपल सी करते हैं। तो लोग सोच रहे होंगे कि माइनस मार्किंग हो गई होगी, लेकिन मैं एक बात और क्लियर कर देता हूँ कि मैं भी हो सकता है आने वाले समय में माइनस मार्किंग हो सकती है, क्योंकि जितने भी हमारे एग्ज़ाम होते हैं मैक्सिमम माइनस मार्किंग हो गई है, क्योंकि ट्रिपल सी की जो रिक्वायरमेंट है हमारे गवर्नमेंट जॉब जितनी भी है उसमें ज़्यादातर इसकी रिक्वायरमेंट बढ़ चुकी है। तो फ्रेंड्स आप नेक्स्ट टाइम के लिए ज़रूर प्रिपेयर रहिए, क्योंकि नेक्स्ट टाइम में भी हो सकता है कि माइनस मार्किंग हो। तो फ्रेंड्स अब आपकी ये डाउट क्लियर हो गई होगी शायद कि माइनस मार्किंग नहीं है। अगर आपको और इसके बारे में जानना है कि माइनस मार्किंग है कि नहीं, तो आप इंटरनेट पे जाके वहाँ नेलेट के आप फ्री फ्री जो उसका नंबर होता है उस पर आप कॉल कर सकते हैं और पूरी इन्फॉर्मेशन आप वहाँ से ले सकते हैं। तो मैं अगले पॉइंट की तरफ बढ़ता हूँ। अगला पॉइंट है हमारा, कितने प्रश्न आते हैं और कितने प्रकार के प्रश्न आते हैं। हाँ फ्रेंड, ये भी बहुत लोगों के मन में आ रहा होगा कि ट्रिपल सी में कितने प्रश्न आते हैं, यानी कितने क्वेश्चन आते हैं और कि, किस प्रकार के होते हैं। तो टोटल जो क्वेश्चन होते हैं हमारे ट्रिपल सी में वो सौ होते हैं और नब्बे मिनट का आपके पास टाइम रहता है। सौ क्वेश्चन होते हैं और नब्बे मिनट का टाइम होता है, जिसको आपको नब्बे मिनट के अंदर सारे क्वेश्चन के आंसर देना है। और मैं एक बात और क्लियर कर दूं, बहुत लोग सोच रहे होंगे कि अगर एक क्वेश्चन का मैंने आंसर दे दिया है तो अगला क्वेश्चन आता है कि नहीं आता है। तो फ्रेंड्स जितनी जल्दी आप पहले क्वेश्चन का आंसर दे देंगे तो आप नेक्स्ट के लिए बढ़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। और कितने प्रकार के प्रश्न आते हैं ये क्लियर कर देते हैं। जो ट्रिपल सी इसमें दो प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। एक तो पहला हमारा होता है Multiple क्वेश्चंस आते हैं और दूसरा होता है True false. Multiple Question में आपको एक क्वेश्चन होगा और चार ऑप्शन होंगे, आपको जो इसमें से सही रहेगा उस पर टिक करना है, और जो True फॉल्स है उसमें आपको क्वेश्चन मिल जाएगा और आपको उसको पढ़ना है। रीड करने के बाद आपको उसका सही आंसर देना है कि ये सही है या गलत है। तो फ्रेंड्स आई होप आपके समझ आ गया होगा। दो पॉइंट जो मैंने ऊपर के बताए ये आपके समझ आ गया। मैं अगली पॉइंट की बात करता हूँ। अगला जो हमारा पॉइंट है, इस बार होने वाला पेपर हिंदी में होगा या इंग्लिश में होगा, ये भी बहुत लोगों की मन में क्वेश्चन आ रहा होगा, क्योंकि 2019 आ चुका है तो 2019 में पहली बार ट्रिपल सी का पेपर हो रहा है, तो इस बार हिंदी में होगा या इंग्लिश में होगा। तो फ्रेंड्स इसको मैं क्लियर कर देता हूँ कि इस बार भी आपके जो क्वेश्चन आने वाले हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में हैं। तो आपको ये भी क्लियर हो गया होगा कि इंग्लिश में आते हैं या हिंदी में आते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप आ, थोड़ा बहुत आपको कंप्यूटर के बारे में नॉलेज है तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप जो इंग्लिश में आए, जो इंग्लिश में क्वेश्चन है उसको पढ़ के ही आंसर दीजिएगा, क्योंकि जो हिंदी में होता है क्वेश्चन, जो हिंदी में होता है क्वेश्चन उसमें बहुत ही हार्ड हिंदी होती है, बहुत ही हार्ड हिंदी होती है, जिससे उसको आपको समझने में काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन जो इंग्लिश का जो आप क्वेश्चन पढ़ेंगे उसमें आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मेरा आपसे वो आ, आप लोगों से वो है कि प्लीज़ अगर आप चाहें तो इंग्लिश में ही पढ़ के आंसर दीजिएगा। अब मैं अगले पॉइंट की तरफ बढ़ता हूँ। पेपर में पहचान पत्र ले जाना अनिवार्य है कि नहीं? हाँ फ्रेंड्स, आपको कुछ आइडेंटिटी कार्ड के लिए ले जाना है कि वहाँ नहीं। तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि आप आधार कार्ड की एक फ़ोटो कॉपी और आधार कार्ड और प्लस इसके साथ एक फ़ोटो ज़रूर रख लीजिए, क्योंकि मैं भी 2019 है, इसमें पिछले भी जो हमारे पेपर हुए उसमें किसी किसी मांग लेते हैं कि आपके पास प्रूफ क्या है, आईडी कार्ड क्या है। तो आप एक आईडी कार्ड, अगर आपके पास वोटर आईडी है या फिर आपके पास आधार कार्ड है तो इसमें से कोई आप एक ले जा सकते हैं और एक फ़ोटो कॉपी, फ़ोटो एक आप ले सकते हैं, ले जा सकते हैं, जिससे आपको वहाँ कोई दिक्कत ना हो। और अगले हम पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। जो अगला हमारा पॉइंट है ये है कि पेपर ऑनलाइन होता है या ऑफलाइन होता है। बहुत लोगों के मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि पेपर हाँ वाकई में ऑनलाइन होता है या ऑफलाइन होता है। तो फ्रेंड्स जो ट्रिपल सी का एग्ज़ाम होता है हमारा वो ऑनलाइन होता है, ऑफलाइन नहीं होता है। ऑफलाइन नहीं होता है। बहुत लोगों के मन में आ रहा होगा कि हाँ भाई ये भी आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया कि जो हमारा ट्रिपल सी का एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन होगा। अब जो हमारा अगला पॉइंट है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जो कि है पेपर में सभी लोगों के प्रश्न अलग-अलग होते हैं या एक जैसे होते हैं। ये तो मैक्सिमम बच्चों के मन में आ रहा होगा क्वेश्चन कि पेपर सभी लोगों के जो आते हैं एक अलग-अलग आते हैं या एक जैसे रहते हैं। तो मैं आपको ये भी क्लियर कर देता हूँ कि जितने भी पेपर होते हैं ट्रिपल सी के, उसमें सभी स्टूडेंट के क्वेश्चन जो होते हैं अलग-अलग होते हैं, क्योंकि जो हमारा पेपर होता है वो ऑनलाइन होता है, नेटवर्क सर्वर पे होता है, तो सर्वर के कारण इसके जो क्वेश्चन होते हैं वो ऑटोमेटिक अपडेट होते रहते हैं। तो आपको एक ही जैसे क्वेश्चन किसी के पास नहीं मिलेंगे, सारे क्वेश्चन अलग-अलग होंगे। अगर आपके पास कोई स्टूडेंट बैठा है तो उसके क्वेश्चन अलग रहेंगे। अगर आप नकल करना भी चाहें तो नकल नहीं कर सकते, क्योंकि जो अगर आपके बगल जो स्टूडेंट है उसके क्वेश्चन अलग रहेंगे और आपके क्वेश्चन अलग डिफरेंट अलग रहेंगे, तो सिंपल सी बात है आप नकल कर ही नहीं सकते। और ऊपर सीसीटीवी कैमरा चलता रहता है और सर भी रहते हैं, तो बहुत इसमें नकल करने में आपको कोई गुंजाइश नहीं है। अगर जो फ्रेंड्स गारंटी के साथ करते हैं उसमें पैसे कुछ ज़्यादा लगते हैं, गारंटी के साथ ले करते हैं तो उसमें फ़ीस उसकी जो होती है, किसी कोचिंग के थ्रू करते हैं तो उसमें फ़ीस ज़्यादा लग जाती है। अगर जिन लोगों को करना है गारंटी के साथ, वो आप किसी कोचिंग के थ्रू या किसी इंस्टीट्यूट के थ्रू जाकर आप वहाँ कंफर्म कर सकते हैं कि कितनी फ़ीस होगी, कि, कितने मंथ में क्लियर हो जाएगा, कब हमारे सर्टिफिकेट हमारा मिल जाएगा। तो ये सारी क्वेरी जो आपको वहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। अगर अब मेरे जितने भी कॉन्टेक्ट थे, जितने भी पॉइंट थे वो ख़त्म हो चुके हैं, एंड हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपके लिए इसी तरह की इम्पॉर्टेंट नोटिस लाता रहूँगा। फ्रेंड्स, एक बात मैं आपसे और कहना चाहूँगा कि अगर मैंने इतने सा इतने इसमें से इम्पॉर्टेंट नोटिस, इतने पॉइंट बताए हैं, अगर इसमें कोई मैं भूल गया हूँ या आपको उसके बारे में जानना है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आप तक उसको उस क्वेरी का आंसर ज़रूर सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़।